स्पीकर एक ट्रांसड्यूसर है जो इलेक्ट्रिक सिगनल को साउंड सिगनल में कनवर्ट करता है यदि स्पीकर को आप ओपन करके देखोगे तो आप पता नहीं लगा सकते कि यह साउंड कैसे जनरेट करता है इसके पिच्छे की इंजिनेरिंग एक अलग तरीके से काम करती है यदि बाहर से स्पीकर को देखोगे तो हमारा ध्यान यह बड़ी मेगनेट ही अट्रेक्ट करती है यह एक पर्मानेंड मेगनेट है इस मेगनेट के बीच में एक होल होता है जिसका बहुत बड़ा रोल है इस मेगनेट के भी दो पॉल होते हैं उपर की साइड नोर्थ पॉल और नीचे की साइड साउथ पॉल इन पॉल का डिस्ट्रिब्यूशन इस मेगनेट में अलग तरीके से किया जाता है और उसके लिए मेगनेट के दोनों साइड में टॉप एंड बोटम प्लेट लगी रहती है टॉप प्लेट नॉर्मल सेप में होती है लेकिन बोटम प्लेट की डिजाइन कुछ इस टाइप की होती है जिसको मेगनेट में कुछ ऐसे सेट किया जाता है Bottom Plate South Pole से जुड़ी हुई है जिसकी वज़े से Bottom Plate का यह वाला इसा भी South Pole की तरह ही काम करेगा दोनों प्लेट को सेट करने के बाद में North और South Pole मेगनेट में कुछ इस तरीके से रिपरजेंट होते हैं तो प्लेट पर Bass Gate को सेट किया जाता है जिसके उपर पूरा sound का setup त्यार किया जाता है बासकेट के center portion में speaker का driver लगा रहता है जिसको voice coil बोलते हैं यह एक motor की तरह ही काम करता है जिसको electromagnetic motor भी बोल सकते हैं असल में voice coil इस permanent magnet के बीच में यह जो छोटा सा gap होता है इसके बीच में set होती है और यह इस gap में freely up-down कर सकती है voice coil एक temporary magnet होती है जिसमें जब तक supply देंगे तब तक यह magnet की तरह काम करेंगी जैसे ही supply बंद इसका magnetic field भी बंद voice coil के उपर spider लगा रहता है और spider के उपर cone लगा रहता है जिसको diaphragm भी बोलते हैं और यही sound को create करता है voice coil के उपर dust cape लगा कर पेक कर दिया जाता है ताकि कोई धूल मिटी coil में ना चली जाए जिस भी device से speaker लगा रहता है उस device के अंदर एक amplifier होता है जो speaker को signal प्रोवाइड करवाता है amplifier से मिलने वाला signal voice coil को दिया जाता है amplifier का signal एक तरीके का electric signal ही होता है जैसे ही electric signal voice coil को मिलेगा यह magnet की तरह काम करने लग जाएगी और इसमें north और south pole generate हो जाएगे जब voice coil के north और south pole permanent magnet के pole से contact में आएगे तो same pole repel करेंगे and opposite attract जिसकी वज़े से voice coil up-down होने लग जाएगी जब coil up-down होगी तो coil पर लगा spider भी move करेगा और spider से जुड़ा डाइफराम भी move करेगा डाइफराम के ऊपर की तरफ आप देखोगे तो यह वाला area डाइफराम के move होने के लिए होता है यह एक spring की तरह काम करता है जब डाइफराम में movement होगा तो जो भी sound signal speaker को amplifier से मिलेगा वह हमें सुनाई देगा लेकिन आपके दिमाख में क्यूसन जरूर आया होगा कि इसके movement से वोईस कैसे generate होगी speaker का इंदी मतलब होता है वक्ता जो अच्छा बोल सकता है लेकिन सबी लोगों के पास में यह capacity नहीं होती कुछ लोगों को देखकर लगता है कि यार उनके पास में ऐसी कौन से power है जिसकी वज़े से वह लोग इतने successful है और हम हमारी normal life से भी बार नहीं निकल पा रहे असल में उन लोगों के पास में convincing power होती है जो किसी भी इनसान को अपनी मीठी बातों से अपनी बात मनवा लेते हैं और यह power आप भी gain कर सकते हो एक book में आपको recommend करूंगा How to Talk to Anyone इस book summary को आप Cuckoo FM पर audio form में सुन सकते हो और जरूर से सुनना Cuckoo FM बहुत सांदार platform है जहाँ पर आपको डेरों ऐसी books की audio summary मिल जाएगी और इन books को आप अपनी regional language में भी सुन सकते हो इसके लबा मेरा coupon code LDA50 यूज करने पर fast 250 users को 50% discount मिलने के बाद एक साल की cost 199 हो जाएगी link वीडियो की description में दिया हुआ है वहाँ से Cuckoo FM एप को download कर सकते हो Now back to the point यह एक sound editing software है इसमें इसी वीडियो की script डालने पर यहाँ पर आपको कुछ waveform से दिखाई दे रही है यदि मैं इसको जूम करता ही जाऊंगा तो last में आपको कुछ waveform का pattern दिखाई देने लगेगा और इसी pattern के हिसाब से diaphragm up-down होता है जब wave उपर जाएगी तो diaphragm बाहर आएगा और नीचे जाएगी तो अंदर की तरप और हवा में इस waveform का pattern त्यार करता है जब diaphragm up-down होगा तो air के particle फर force लगाएगा और यह air particle हवा में travel करते हुए हमारे ears तक पहुंशते हैं लेकिन इस condition में यह speaker काम नहीं करेगा यदि open में आप speaker को बजाओगे तो आपको clear वोई सुनाई नहीं देगी क्योंकि जितना diaphragm आगे की तरप जा रहा है उतना ही पीछे की तरप जा रहा है तो same waveform आगे और पीछे की तरप दोनों side में generate होगी front side में waveform positive होगी और back side में negative दोनों आपस में mil जाएगी और sound zero हमें कोई clear sound सुनाई नहीं देगी और जो speaker का bass होगा हो है तो एकदम ही खतम हो जाएगा क्योंकि bass की lower frequency होती है 20 Hz की और हम इंसान 20 Hz frequency को नहीं सुन सकते हैं इसलिए हमें सिरफ bass सुनाई देता है bass speaker से voice नहीं जो lower frequency होती है उनकी wavelength बहुत जादा होती है लेकिन bass के अलावा जो voice होगी उसकी high frequency होती है जिसकी wavelength कम होती है यह frequency cancel तो नहीं होती है लेकिन speaker के दोनों साइड में होने की वज़े से हमें clear voice भी सुनाई नहीं देती ऐसा लगता है जैसे एक ही साथ में दो इंसान एक ही बात बोल रहे हैं यदि speaker को हम किसी enclosure में बंद कर देते हैं तो back side की frequency enclosure में ट्रेफ हो जाएगी और हमें सिर्फ front side की voice ही सुनाई देगी एकदम clear लेकिन आज की latest technology के speaker में hole भी होता है यहाँ पर resonant frequency का concept सामने आता है mainly इस hole का purpose यही होता है कि back side की frequency भी hole से गोम कर आती है और front side में add हो जाती है और वो इसको और ज़्यादा clear बनाता है दोस्तो how to talk to anyone book को कुकू FM पर एक बाद जरूर से सुनना यदि आपको बोलने में hesitation होती है तो वीडियो पसंद आया तो बहुत सारे ऐसे ही वीडियो चेनल पर विजिट करके आप enjoy कर सकते हो